To Inspire Classes. तो ये हमारा बायोलॉजी का चैप्टर नंबर वन का लास्ट पार्ट है, पार्ट नंबर थर्टीन। इसके बाद आपका ये फर्स्ट वाला चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट क्लास तक हम लोगों ने सारे सेल ऑर्गेनल्स कंप्लीट कर लिए हैं। परऑक्सीसोम्स और वैक्यूल्स के बारे में आपको क्लास ट्वेल्व में पढ़ाया था, जो पार्ट नंबर ट्वेल्व था उसके अंदर हम लोगों ने वो कवर अप कर लिया। अब ये लास्ट पार्ट जो है पार्ट थर्टीन, इसमें हमारे जो लास्ट के दो टॉपिक बचे हुए हैं, Plant Cell और Animal Cell, उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ये plant cell animal cell last में इस वजह से पढ़ाया जाता है क्योंकि उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि कितने सेल ऑर्गेनल्स हमारी बॉडी में होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, किसका क्या काम होता है, गोल्जी बॉडी क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है, लाइसोसोम्स क्या होते हैं, राइबोसोम्स क्या होते हैं। तो उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तब जाके इनकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा अच्छे से हो पाएगी। ठीक है, प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक तो स्टार्टिंग में बता दिया था। अब उस प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक के अंदर अगर क्लासीफाई करें, अगर हम मेजॉरिटी में यूकैरियोटिक सेल्स देखें तो यूकैरियोटिक के अंदर भी हमारे पास कौन सी होती हैं, यूनिसेलुलर भी होती है, मल्टी सेलुलर भी होती हैं। भाई जैसे प्रोकैरियोटिक सेल हैं वो तो सारी की सारी सिंगल सेल वाली होती हैं, यूकैरियोटिक सेल जो होती हैं वो सिंगल सेल वाली भी हो सकती हैं और मल्टीपल सेल वाली भी हो सकती हैं। जैसे यूकैरियोटिक सेल में सिंगल सेल वाले एक ऑर्गेनिज्म का नाम बताओ, अमीबा आपने सुना होगा, अमीबा पैरामीशियम, ये यूकैरियोटिक सेल्स हैं बट सिंगल सेल वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं, है ना। अब इसी तरह से हम लोग Plant Cell और Animal Cell की बात करेंगे। Plant Cell और Animal Cell का क्या मतलब होगा? ऐसे पर्टिकुलर सेल्स जिनसे मिलके प्लांट बना हुआ होता है उनको Plant सेल्स बोलते हैं, और ऐसे सेल्स जिनसे किसी एनिमल की बॉडी मिलके बनी हुई होती है उसको Animal सेल्स बोलते हैं। तो Plant Cell मतलब प्लांट्स में पाए जाने वाले सेल्स, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के सेल्स होते हैं, सबकी शेप और साइज में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है। और इसी तरह से एनिमल्स में भी अलग अलग वैरायटी के सेल्स, अलग अलग शेप के सेल्स पाए जाते हैं। तो बेसिक कॉमन डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं इन दोनों के बारे में हम लोग, ठीक है। चलो, तो यूकैरियोटिक सेल को अगर फर्दर दो पार्ट में बांट दिया जाए तो उसमें से एक तो Plant Cell निकल के आएगा और उसके अलावा एक Animal Cell निकल के आएगा। Plant Cell आपको इस तरह से नजर आ रही होती है, आउटर सेल जो इसका सबसे बाहर वाला स्पेस होता है इसमें क्या होती है, सेल वॉल होती है, है ना। सेल वॉल के बाद जाके आपको सेल मेम्ब्रेन यहाँ पे दिखाई देती है, जबकि यहाँ पे कोई सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती। यहाँ पे जो आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन होती है वो मेम्ब्रेन कौन सी होती है, वही हमारी सेल मेम्ब्रेन होती है। ये बात आपको अच्छे से पता है, आपको बताई थी ये सब चीज़ें, ठीक है ना बच्चों। तो ये बहुत बेसिक सा ये डायग्राम नहीं बनाना है, सिर्फ डिस्क्रिप्शन दिखाया है कि यूकैरियोटिक सेल हमारे पास दो तरह की है, Plant Cell और Animal Cell. इनके डायग्राम कौन से बनाने हैं, जो आगे आएंगे वो वाले बनाओगे, फिलहाल अभी ये नहीं बनाने हैं। चलो पहले दोनों में डिफरेंस पढ़ लेते हैं, डायरेक्ट डिफरेंस फॉर्मेट में आपको करा दूंगा जिससे आपको पढ़ना आसान हो जाएगा, दोनों में डिस्टिंग्विशन आसानी से पता लग जाएगा। अब देखो, तो यही फॉर्मेट सबसे बेस्ट होता है इसको पढ़ने का, Plant Cell और Animal Cell. Plant Cell का जो साइज होता है वो थोड़ा सा लार्ज होता है Animal Cell के कंपैरिजन में। अगर एक Animal Cell को रखूं, एक Plant Cell को रखूं साइड बाय साइड, तो ओवरऑल जब माइक्रोस्कोप से स्टडी किया जाएगा तो you will find that कि जो Plant सेल्स होंगे ना उनमें सेल का साइज थोड़ा सा बिगर होगा Animal cell के कंपैरिजन में। वो सेल का साइज थोड़ा सा बिगर क्यों होता है? वैक्यूल के प्रेजेंस की वजह से। Plant cell में काफ़ी बड़ा वैक्यूल होता है, इतना बड़ा वैक्यूल होता है कि न्यूक्लियस को भी साइड में बैठना पड़ता है, न्यूक्लियस भी साइड में शिफ्ट हो जाता है उस वैक्यूल की वजह से। तो वैक्यूल के बिगर साइज की वजह से Plant cell का overall size animal size, animal cell से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, इस बात का ध्यान रखना। दूसरी चीज़ क्या है कि Plant cell के आउटर मोस्ट साइड में सेल वॉल होती है, सेल वॉल डेड सेल से मिलकर बनी हुई होती है, इसलिए वो रिजिड होती है, स्ट्रांग होती है बहुत ज़्यादा। तो उसकी प्रेजेंस की वजह से Plant cell अपनी शेप को चेंज नहीं कर पाते। जबकि Animal cell के आउटर मोस्ट पार्ट में क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है और वो फ्लेक्सिबल होती है, इस वजह से वो आसानी से अपनी शेप को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, सेल वॉल प्रेजेंट होती है Plant cell में, एब्सेंट होती है कहाँ पे? Animal cell में। Animal cell में कोई सेल वॉल नहीं होती है, ये हमें पता है। Nucleus lies on one side, देखो सेंटर में नहीं होता ना न्यूक्लियस Plant cell के अंदर, क्यों? वैक्यूल आ गया ना बीच में। अब जब वैक्यूल बहुत सारी जगह घेर लेगा तो इस छोटी सी जगह पे कौन बचेगा हमारे पास? Plant cell बचेगा, तो मतलब उसका न्यूक्लियस बचेगा। तो न्यूक्लियस सेंटर में लाई ना करके थोड़ा सा साइड में शिफ्ट हो जाता है Plant cell के अंदर। अब डायग्राम आपको दिखाऊंगा ये बात। जबकि Animal cell में ज़्यादातर क्या होता है, जो उनका न्यूक्लियस होता है वो बिल्कुल सेंटर में लाई करता है, क्योंकि वहाँ पे वैक्यूल या तो होते ही नहीं है और होते हैं तो बहुत छोटे-छोटे से होते हैं। ठीक है ना। प्लास्टिड्स जो है, अब आपको पढ़ाया था प्लास्टिड एक सेल ऑर्गेनेल होते हैं, तीन तरह के अपने प्लास्टिड्स पढ़े थे, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट। तो ये प्लास्टिड्स जो होते हैं Plant cell के अंदर प्रेजेंट होते हैं, Animal सेल्स में कोई प्लास्टिड्स नहीं पाए जाते हैं। वैक्यूल जो होता है, large central vacuole is present, एक बड़ा सा वैक्यूल प्रेजेंट होता है Plant cell में, जबकि Animal cell में या तो वैक्यूल होंगे नहीं और होंगे तो छोटे-छोटे से स्मॉल स्मॉल वैक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं Animal cell के अंदर। अब प्लांट्स के अंदर जो रिजर्व फूड होता है, अब इस रिजर्व फूड का क्या मतलब है भाई, जैसे प्लांट ने फोटोसिंथेसिस करा, खाना बना, ग्लूकोज बनता है, ऑब्वियसली बात है फोटोसिंथेसिस के बाद वो जो ग्लूकोज है, जितना ग्लूकोज प्लांट को अपनी रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए चाहिए होगा उसको तो प्लांट यूटिलाइज कर लेगा, और बाकी बचा कुचा जो ग्लूकोज होता है वो प्लांट की रूट्स में, उसके स्टेम में स्टार्च के फॉर्मेट में स्टोर हो जाता है। इसलिए स्टार्च को क्या बोलते हैं, प्लांट्स का रिजर्व फूड बोलते हैं। अब जब भी ज़रूरत पड़ेगी प्लांट को, उसको काफ़ी टाइम से मान लिया सनलाइट प्रेजेंट नहीं है बहुत टाइम से, तो उसका खाना नहीं बन पाया, तो वो उस रिजर्व फूड को यानी स्टार्च को वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट करके अपनी फूड रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करता है। तो you must know that कि Plant cell के अंदर जो एक्स्ट्रा फूड होता है वो स्टार्च के फॉर्मेट में स्टोर हो जाता है। अच्छा, अब Animal सेल्स में क्या होता है, लाइक हमारी बॉडी में भी तो Animal cell होती है, तो Animal cell में जो रिजर्व फूड होता है वो बॉडी के अंदर ग्लाइकोजन के फॉर्मेट में स्टोर होता है। जैसे हम लोगों ने खाना खाया, डाइजेशन हो गया उस खाने का, ग्लूकोज में वो खाना कन्वर्ट हो गया। अब जितने ग्लूकोज की रिक्वायरमेंट होगी तो वो ग्लूकोज तो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होगा उस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन के फॉर्मेट में कन्वर्ट करके हमारे लिवर में स्टोर कर दिया जाता है। तो ये ग्लाइकोजन कहाँ स्टोर होता है? हमारे लिवर के अंदर स्टोर होता है। और जब भी ज़रूरत पड़ती है वापस इस ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर लिया जाता है और हमारी फूड रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। भाई मान लो सुबह से लेकर शाम तक या दो दिन तक तुम्हें खाना नहीं मिला, बट आपकी बॉडी तो चलती रहती है ना, तो इसी वजह से होता है कि जब ग्लूकोज की कमी पड़ती है तो ये ग्लाइकोजन वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएगा और फाइनली हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर देगा। ठीक है ना, इतनी बात हमारे समझ में आ गई। इसके बाद Plant Cell में एक और पॉइंट क्या है, Plant Cell में लाइसोसोम्स या तो मतलब बहुत रेयर केस में होते हैं, मतलब ना के बराबर ही मान के चलो कि कभी-कभी पाए जाते हैं, कभी-कभी किसी सेल में होते हैं, किसी में नहीं होते हैं। तो रेयर केस में आपको लाइसोसोम्स देखने को मिलेंगे Plant Cell में। जबकि Animal सेल्स में तो भैया बहुत डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के लाइसोसोम्स ज़रूर प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि Animal सेल्स में वियर एंड टीयर, टूट फूट बहुत होती है सेल्स की, तो एक डस्टबिन चाहिए ना, एक डिस्पोजल सिस्टम चाहिए। तो आपको पता है लाइसोसोम्स को हम लोग सुसाइडल बैग्स बोलते हैं, तो इसलिए लाइसोसोम्स ज़रूर प्रेजेंट होते हैं Animal Cell के अंदर। तो ये बेसिक से डिफरेंस वाले पॉइंट हो गए जो आप नोट डाउन करोगे, बहुत अच्छे से तुम्हें समझना है, अगर अंडरस्टैंडिंग होगी तो आराम से इनको आप लिख भी पाओगे एग्जाम्स में। तो ये Plant Cell और Animal Cell का डिफरेंस हो गया हमारे पास। अब दोनों के डायग्राम्स देखते हैं, वो दोनों डायग्राम आपको बनाने हैं एक एक करके। सबसे पहले Plant Cell के डायग्राम पे आते हैं। तो जो ये डायग्राम तुम्हें नजर आ रहा है ये Plant Cell का डायग्राम है। अब नेमिंग तो यहाँ पे मैंने लिखी हुई नहीं है, तो नाम भी मैं आपके साथों हाथ यहाँ पे लिख देता हूँ क्या क्या चीज़ें यहाँ पे प्रेजेंट है हमारे पास। जैसे यहाँ पे अगर बात करें तो ये सेंटर में बिल्कुल बीचों बीच क्या है, न्यूक्लियोलस है, है ना। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियोलस होता है, तो न्यूक्लियोलस है हमारे पास ये, ठीक है। और ये क्या है पर्पल कलर में, ये न्यूक्लियस है। ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, शॉर्ट में ई आर लिख देता हूँ। ये क्या है रेड कलर के, ये माइटोकॉन्ड्रियन है, है ना। तो एक सिंगल की बात कर रहा हूँ तो क्या लिखूंगा, माइटोकॉन्ड्रियन, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रियन हो गया मेरे पास ये। इसके अलावा ये क्या है, ये है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट यानी प्लास्टिड हुए, तो ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, Plant Cell में होते हैं, Animal Cell में तो नहीं होते। ये क्या है, ये है गोल्जी बॉडी। तो देखो अब सारी चीज़ समझ में आ गई ना, इस वजह से ऑर्गेनल पहले पढ़ा दिए सो that इनकी नेमिंग करने में कभी भी कोई दिक्कत तुम्हें ना आए, ठीक है बच्चों। सारे नाम जो है उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे अभी ये ब-, इतना सेंटर में बड़ा सा क्या रखा हुआ है, ये है वैक्यूल, ठीक है। तो ये वैक्यूल रखा हुआ है। इसके अलावा ये क्या है, ये हमारे पास परऑक्सीसोम्स हो गए, परऑक्सीसोम्स, है ना। छोटे छोटे से यहाँ पे और ऐसे बना देना जगह जगह पे, राइबोसोम्स नहीं दिखा रखे ना लोगों ने, बहुत छोटे छोटे से इस तरह से जगह जगह पे ऐसे डॉट डॉट करके एक्स्ट्रा बना देना अपनी मर्जी से। उनको मैं क्या बोल दूंगा, उन छोटे छोटे डॉट्स को, उनको मैं राइबोसोम्स बोल दूंगा, क्योंकि राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं सब में, तो राइबोसोम्स भी हमारे पास यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है ना। तो इतनी नेमिंग कर देना मोर देन सफिशिएंट है। और यहाँ पे इसके बाद आउटर मेम्ब्रेन के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो लिखनी पड़ेगी। सबसे बाहर वाला जो लेयर होती है वो क्या होती है, वो होती है सेल वॉल, है ना। और उसके जस्ट नेक्स्ट में जो अंदर वाली लेयर होगी, ये जो अंदर वाली लेयर, एरो का ध्यान रखा कीजिए, आपका एरो किस चीज़ को पॉइंट कर रहा है वो बहुत ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि आपने नाम जहाँ लिखा है वहाँ पे एरो कुछ और है, तो इस तरह की सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। एरो बिल्कुल ठीक जगह पे जाके पॉइंट करना चाहिए कि मैं अगर इसको पॉइंट कर रहा हूँ तो हाँ मेरा ये वैक्यूल है।
तो इसी तरह से सेल वॉल, बाहर वाली तो सेल वॉल है तो यहाँ तक एरो जाना चाहिए। इसके अंदर की जो लेयर है जस्ट नेक्स्ट वाली, ये क्या होती है अंदर वाली लेयर, ये होती है सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो प्रॉपरली अच्छे से नाम इसको लिखिएगा और डायग्राम बहुत बड़े-बड़े नहीं बनाने हैं, अपने अकॉर्डिंग इसको ठीक करके जैसे एडजस्ट करके बनाइएगा, एग्जाम में बनाने को आते हैं। तो ये पूरी की पूरी मेरी क्या हो गई, Plant cell हो गई। Plant cell के अंदर मेजर मेजर क्या क्या चीज़ें होती हैं वो सब आपने यहाँ पे समझ ली बच्चों, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारे पास Plant cell का डायग्राम हुआ कंप्लीट। अब इसी तरह से Animal cell की तरफ चलते हैं हम लोग। ये हमारी एक Animal cell है। अब देखो Plant cell का साइज थोड़ा सा बड़ा नजर आ रहा है ना, इतना बड़ा वैक्यूल प्रेजेंट है इसमें, जबकि Animal cell की बात करें, Animal cell का साइज थोड़ा सा छोटा है, क्योंकि यहाँ पे वैक्यूल या तो होता ही नहीं है, होते हैं तो बहुत छोटे होते हैं। जैसे यहाँ पे फिलहाल कोई वैक्यूल तुम्हें नहीं दिखाया जा रहा है। नाम लिख लो, ये जो बाहर वाला है ये क्या है मेरे पास, ये है न्यूक्लियस, ठीक है, ये न्यूक्लियस हो गया। इसके अंदर जो छोटी सी एक और बॉल है ये क्या है, ये है न्यूक्लियोलस, इसके अंदर राइबोसोम्स बनते हैं, तो न्यूक्लियोलस हो गया हमारे पास, ठीक है ना। ये हमारे पास क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ईआर। ये हमारे पास क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, तो ये हमारा माइटोकॉन्ड्रियन हो गया, ठीक है, एक सिंगुलर है ना तो माइटोकॉन्ड्रियन बोलते हैं। ये हमारा गोल्जी अपरेटस या गोल्जी बॉडी हो गई। गोल्जी बॉडी अक्सर एक ही होती है इनके अंदर प्रेजेंट, ठीक है। अब ये जो रेड रेड रंग के हैं ये क्या है, ये माइक्रोफिलामेंट या माइक्रोट्यूब्स होती हैं, इनका भी अपना स्पेसिफिक वर्क होता है, तो माइक्रोट्यूबल्स बोलते हैं इन चीज़ को, ठीक है बच्चों। इसके अलावा ये जो हमारे पास बैठे हुए हैं ये क्या है, ये हमारे लाइसोसोम्स हैं, लाइसोसोम्स बोल सकते हो आप इनको। परऑक्सीसोम्स यहाँ दिखाने की जरूरत नहीं है, लाइसोसोम्स हैं। राइबोसोम्स छोटे छोटे से वाइट कलर में हैं तो ये तो नज़र नहीं आएंगे, तो आप क्या करोगे, अपने आप जगह जगह पे ऐसे डार्क डार्क डॉट बना लोगे छोटे छोटे से, पूरी एंटायर सेल के अंदर जगह जगह पे बना लीजिएगा इनको अच्छे से। और इनका नाम क्या कर दोगे, काफ़ी सारे बना लेना अपने आप से। इनका नाम क्या लिखोगे, ये क्या है, ये है राइबोसोम्स, है ना, तो ये राइबोसोम्स हो गए, ठीक है बच्चों। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया तो मैंने लिख दिया, ठीक है। अब हमारे पास जो ये लेयर की बात है कि आउटर मोस्ट जो लेयर होती है इसको क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं या फिर सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं, तो ये हो जाएगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये हमारे पास काम खत्म हुआ, क्योंकि सेल वॉल नहीं होती है यहाँ पे, आउटर मोस्ट लेयर क्या होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही होती है। तो मेन मेन जितने भी सेल ऑर्गेनल्स थे वो हम लोगों ने यहाँ पे शो कर लिए, बिना नाम की कोई डायग्राम नहीं बनेगा, नाम बताने बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ये कौन सी सेल हो गई, यहाँ पे नाम लिख देंगे कि भैया ये जो हमने बनाई है, सॉरी ये Plant cell नहीं है, जस्ट अ मिनट, तो जो ही हमने ये बनाई है ये कौन सी है, ये हमारी Animal cell है, तो ये Animal cell हो गई। और जो पीछे वाली हम लोगों ने बनाई थी ये कौन सी हो गई, ये हमारे पास हमारी Plant cell हो गई, ठीक है। तो ये Plant cell है और ये वाली जो नेक्स्ट वाली है ये कौन सी है, ये Animal cell है। तो दोनों Plant cell और Animal cell के डायग्राम प्रॉपरली आप बनाओगे, दोनों में क्या क्या डिफरेंस होता है, अगर आपको डायग्राम अच्छे से समझ में आता है तो डिफरेंस लिखने में कोई भी दिक्कत नहीं है, आप आराम से दोनों का डिस्क्रिप्शन बता सकते हो वहाँ पे, ठीक है ना। चलो अब इसके ऊपर जो कोई क्वेश्चन होंगे ऑलमोस्ट खत्म हो चुका, वो कर लेते हैं हम लोग। अब देखो एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा हुआ है, Name the cell organelles which show the analogy written as under. अब ये काम करने वाले कौन कौन से सेल ऑर्गेनल होते हैं हमारे सेल के अंदर, तो आपको बताना है बेसिक सी बातें। Like transporting channel of the cell. अब ट्रांसपोर्टेशन का काम कौन करता है वहाँ पे, चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने का कौन करता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। पूरा नाम लिख लेना, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। पावर हाउस कौन होता है? पावर हाउस होता है माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं सेल के अंदर, वहीं पे एनर्जी एटीपी के फॉर्मेट में स्टोर होती है, तो माइटोकॉन्ड्रिया पावर हाउस कहलाते हैं। पैकेजिंग और डिस्पैचिंग यूनिट कौन सी होती है? ये गोल्जी बॉडी होती है। ठीक है, ऐसे मैंने सारे एक जगह लिखे हुए हैं, आपसे एक एक दो दो, आपसे हो सकता है इनमें से कोई तीन पॉइंट दे दे, उनके नाम पूछ ले कि इनके बारे में बताओ कि पैकेजिंग डिस्पैचिंग यूनिट कौन सी होती है, डाइजेस्टिव बैग कौन सा होता है, पावर हाउस किसको बोलते हैं, तो सारे बेसिक से नाम आपको पता है। डाइजेस्टिव बैग किसको बोलते हैं अपने सेल का? लाइसोसोम्स को डाइजेस्टिव बैग बोलते हैं, क्योंकि वो जो बेकार सेल्स होती है उनको डाइजेस्ट कर जाता है। स्टोरेज सैक्स किसको बोलते हैं? जहाँ पे चीज़ें स्टोर होती हैं, थैले कौन से होते हैं? वैक्यूल को बोलते हैं, क्योंकि वैक्यूल में बहुत सारे मिनरल्स, प्रोटीन्स और वाटर स्टोर होता है, तो वैक्यूल स्टोरेज सैक की तरह काम करते हैं। सैक मतलब बैग। किचन क्या होती है? किचन होती है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट में खाना बनता है, तो chloroplast is known as the kitchen of the cell. Control centre कौन सा होता है या कंट्रोल रूम कौन सा होता है? कंट्रोल रूम होता है न्यूक्लियस। तो इस तरह से ये सबके हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट नेम लिख दिए कि इन पर्टिकुलर चीज़ का हमारे पास क्या क्या काम होता है या इस पर्टिकुलर काम को करने वाले कौन कौन से सेल ऑर्गेनल्स हमारे पास प्रेजेंट है। तो एक अच्छा सा ईजी सा क्वेश्चन हमारे पास ऐसे कवर अप हो गया। ठीक है बच्चों।